नमस्कार कब्रिजरा हटके में एक बार फिर से आपका स्वागत है और आज हम आपको बताएंगे कि कब्रिस्तान में बैटकर चाय का मज़ा किस तरह लिया जाता है गुजरात की राजदनी शहर हमदाबाद में स्थिद न्यू लखी रेस्टोरेंट को देखकर आप यहां सोचने पे मज़़ूर हो जाएंगे कि कहीं कोई कब्रिस्तान तो नहीं है लेकिन यह बहुत पुराना रेस्टोरेंट है लगबग 5 दशक पुराने इस दे न्यू लखी रेस्टोरेंट में 45 साल पुराने ग्रहाग बताते हैं कि जब उन्होंने यहां आना शुरू किया था तब सिर्फ यहां एक चाय की छोटी सी दुकान हुआ करती थी लोग कबरों के आसपास बैटकर आराम से चाय पिया करते थे समय बदला और छोटी सी दुकान आजा हमदाबाद की फेमस द न्यू लखी रेस्टोरेंट हो गई कबरों के बीच बने अनूठ है सिटिंग अरेंजमेंट की वज़े से लोग दूर-दूर से यहां चाय की चुसकी लेने आते है इसका अनूठा कंसेप न सिर्फ पुराने लोगों को बलकि यू आओ में भी खासा फेमस है कई लोग कबरों वाले दे न्यू लखी रेस्टोरेंट को अपनी लिए लखी भी बानते है और किसी भी तरह के जरूरी काम से पहले यहां कर चाय पीते है इस रेस्टोरेंट में कुल 26 कबर है जिनका खैल रेस्टोरेंट स्टाफ स्वयम रखता है स्टाफ के दिमाग में फ्लोर पर बने इन कबरों के नक्षे ऐसे फिट है कि वहां आसानी से इन कबरों के 20 से होते हुए और टेबल तक पहुचा देते हैं इसके बारे में एक खास बात यह भी बताई चाती है कि एक जमाने में महशूर पैंटर M.F. हुसेन भी दे नियू लकी रेस्टोरेंट के मुरीद हुआ करते थे और अक्सर यहां चाय पीने आया करते थे उन्हें जगे इतनी पसंदी कि यहां बैटकर उन्होंने कई पैंटिंग्स भी बनाई जिन में से कुछ पैंटिंग्स उन्होंने रेस्टोरेंट को बतोर तौफे में दे दिए